हलो फ्रेंड्स आप लोग का मेरे चैनल यसजी व्लॉक्स में हार्दिक स्वागत है और आज का मारा एक और हेलफूल वीडियो है जिसमें हम जानेंगे अहुजा के एसे से डाइसो वाट से हजार वाट तक इस अभी एम्प्लीफायर के बारे में जानेंगे जिसमें जिसका न्यू प्राइज लिष्ट कितना है दो हजार तेस में और इसमें क्या-क्या चला सकते हैं कितना लोड डाल सकते हैं कितने हम इसमें यूनिट ड्राइबर चला सकते हैं और कितने sound चला सकते हैं इसा भी amplifier का हम price भी जानेंगे और इमें कितना load डाल सकते हैं यह जानेंगे तो आइए सुरू करते हैं अहुजा के amplifier इसी लिष्ट में हमारा सबसे पहला amplifier अहुजा का है जो अधाई सो वाट का है इसका model number है SSA 250 FX और इसका powerful amplifier है इसका power 200W का है आरमेस और मैक्स पावर इसका 300W का है यानि अगर आप इसमें चाहें तो आप 50-50W के च्छाहारन अलाम से चला सकते हैं इसली इसमें चला सकते इसमें कोई problem नहीं आएगी और काफी सांदार amplifier अच्छी quality amplifier और इसका इसका प्राइच का अप्रोक्स प्राइच इसका 15,000 से 16,000 रुपए परेगा इसका हर मार्केट में प्राइच उपर नीचे हो सकता है इसलिए इसमें थोड़ा प्राइच ज़्यादा और हमारा दूसरा amplifier है अहूजा का इसका model नंबर है SSA 250DP पावर है 2500W और इसका max power है 3.5 इस amplifier में हमें digital player मिल जाता है इसमें जो है Bluetooth वगारा memory वगारा आप हम सब यूज कर सकते हैं यह इसका memory card का panel है तो यह अराम से 400W तक का लोग डाल सकते हैं इसमें कोई problem नहीं होगी काफी सांदार amplifier है इसमें feature दोड़ा जादा मिला तिसलिए महंगा पड़ेगा इसका power 2500W और max power इसका 300W है आप यह बहुत सांदार और rough type amplifier है आप इसको अराम से यूज कर सकते हैं लांग टाइंग चलने वाला amplifier है और काफी सांदार है और इसका price 1819,000 रुपए है और इस list में हमारा तीसरा amplifier आता है model नंबर जिसका है SSA 250M यह अहुजा का काफी सांदार amplifier है इसका power 2500W है और 300W इसका maximum power है इसका approach price 75,500 रुपए है और अहुजा के तीन model आते हैं तो माइन में तीनों में आपको suggest करूँगा आप अहुजा का SSA 250DP लेजिए यह काफी सांदार amplifier है थोड़ा काशली जरूर है मगर इसमें feature भी बहुत सारे है इसमें आप Bluetooth के द्वारा connect कर सकते हैं memory card लगा सकते हैं direct pen drive भी लगा सकते हैं काफी सांदार amplifier है अहुजा का है और इसी लिष्ट में मेरा चौथा amplifier आता है अहुजा का SSA 350 जिसका नंबर है model नंबर SSA 350 इसका power 350 watt armis है max power इसका 450 watt maximum power है और यह अहुजा काफी सांदार amplifier है जो की साड़े 300 watt से साड़े 400 watt तक का आराम से आप इसमें load डाल सकते हैं इसमें कोई प्राबलम नहीं आएगी और काफी सांदार amplifier है इसका approach price आपको पढ़ जाएगा 20,000 से 22,000 रुपिया आप यह amplifier भी यूज़ कर सकते हैं और हमारा अगला amplifier है जिसका model नंबर है SSA 5000 dp यह सेम अहुजा का ही जिसे 2500 watt का dp amplifier सेम वही फीचर के साथ है बस इसका wattage बढ़ गया है इसमें भी आपको memory card Bluetooth का option मिल जाएगा इसका power output है 500 watt और maximum 750 watt का max power है यह अहुजा काफी सांदार amplifier है और इसमें आप अराम से 1000 watt तक 800 watt तक का लोड डाल सकते हैं जो कि काफी सही चलेगा आप अहुजा का amplifier सभी बेश्ट रहता अहुजा का नाम ही काफी है आप इनको जरूर यूज कीजिए काफी सांदार amplifier है और इसका power जो है 500 watt से 750 watt armist power तक है यह amplifier में आप जो है 5-6 मेर चला सकते हैं और इसका prox price 32,000 से 34,000 के बीच में पड़ेगा यह amplifier बहुत सांदार है और power load के लिए मामले में बहुत ही आगे है अक्सर जो छोटे मोटो प्रोग्राम करते हैं इसमें mixer लगाने का पुझो तो नहीं अगला हमारा amplifier है अहुजा का SSA 5000 EM यह अहुजा का amplifier है यह भी सेम amplifier है बस इसमें Bluetooth वाला जो कार्ड लगा रहता उसको हटा दिये गया है और इसका power 500 watt army से 750 watt max power है इसमें भी आप सेम load डाल सकते हैं बस इसमें आपको जो है DP में जो है आपको Bluetooth का option मिल जाएगा कार्ड लग इसमें यह option नहीं इसका प्रोक्स प्राइज मिलेगा आपको 28,000 से 30,000 रुपिया अहुजा का brand है जो हर साल इसका rate बढ़ता रहता rate बहुत बढ़ता लेकिन हाँ quality भी है नमबर एक की रहती है और इसमें जो है आप काफी सांदार यूज कर सकते हैं और यह amplifier है बहुत सांदार और हमारा अगली amplifier है जिसका model नम है SSA 7,000 यह हमारा अहुजा का 700 watt का amplifier है जिसका power rating है 700 watt आरमेस और 950 watt maximum power है आप इसमें 1000 watt तक लोड डाले 500 watt के दो कॉलम चलाए बहुत ही सांदार चलेंगे और रफ हैंट आप चलेंगे आप इनने 24 घंटे चलाए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी यह अहुजा का काफी सांदार amplifier है और इसका प्रोक्स प्राइज आपको पड़ेगा जाके 36,000 रुपया से 38,000 रुपया है अहुजा का काफी सांदार amplifier है और आप इसको यूज कीजिए इसमें आपको मजा आ जाएगा आप इसमें कम से कम साथ माइक यूज कर सकते हैं और आप इसमें विदाओर मिकसर भी चला सकते हैं मिकसर के आपको कोई जरूरत नहीं पड़ेगी यह amplifier काफी सांदार amplifier है और इसी लिष्ट में हमारा अगला amplifier है अहुजा का ही amplifier है जिसका model नमबर है SSA 1000 यह हमारा 1000 watt का amplifier है जो की बहुत ही powerful है और बहुत हाई वाटेज और weight भी इसका बहुत जादा है इसलिए इसको उठाने के लिए मजबूत दो handle लगे हुए है इसका power rating के बात काई तो इसमें 1000 watt RMS और 1350 watt max power है आज में 14-1600 watt तक हम maximum load डाल सकते हैं बहुत ही सांदार चलेगा यह ज़्यादतर DJ वालों के पास हमेशा रहता है और यह काफी भरोसे मन्द amplifier है ज़्यादतर DJ वाले ऐसो कोई DJ वाला भाई नहीं होगा जो इस amplifier को यूज नहीं करता होगा काफी सांदार amplifier है आप इसका यूज कीजिए तब आपको इसका quality समझ में आएगी काफी भारी amplifier इसको उठाने के लिए दो लोग चाहिए और इस amplifier में आप जो है तो अहुजा का नाम ही काफी है यह काफी सांदार amplifier है इस amplifier में आप जो है 14-16 तक का लोड डालिए काफी सांदार चलता है लेकिन यह रहता है कि थोड़ा लोड खम रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहता है और ओर लोड की मामले में अहुजा काफी सांदार amplifier है आप इस amplifier को यूज कीजिए और फिर इसमें आराब से आप कम से कम आप 25-30-40-40-8 की यूज कर सकते हैं यह है अहुजा के हमारे इस इस amplifier हाई वाटेज के amplifier है इन amplifier मुझे जो जान काई थे मैंने आपको देई तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं